Hello friends, welcome to StudyIQ. StudyIQ के इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं नेक्स्ट सीरीज के क्वेश्चन, मतलब हम सितंबर और अक्टूबर के Current Affairs को डिस्कस करेंगे जो कि बिहार के रिलेटेड होंगे, जो कि आपके बहुत से एग्जाम में आपको काम आएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और जिस तरह से लिस्ट जारी हुआ है जिसमें, अ, फरवरी तक के एग्जाम्स का पूरा नोटिस जो है वो निकाल दिया गया है, तो इतने सारे एग्जाम्स आपके हैं। तो आपको ये Current Affairs सीरीज जो हमने चलाई है जनवरी 2020 से और, अ, नवंबर 2019 के Current Affairs से हमने जो है वो स्टार्ट किया है। तो अगर आप देखोगे इसमें आपको बहुत ज़्यादा लाभ जो है वो मिलने वाला है Current Affairs से रिलेटेड। तो हमारा बिहार प्यारा बिहार इनिशिएटिव के थ्रू हम पूरे साल के Current Affairs क्या करेंगे, कंप्लीट करेंगे। माई सेल्फ आशु बंसल, और ये Current Affairs बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्सेज से कवर किए गए। लाइक अगर आप देखोगे, अ, important newspaper of the Bihar, magazines of the Bihar और ऑफिशियल जो प्रेस रिलीज हैं गवर्नमेंट की उससे कवर किए गए हैं। और हिंदी माध्यम के स्टूडेंट्स को ध्यान में रखते हुए ये Current Affairs बाईलैंग्वेज हैं, मतलब आपको क्वेश्चन इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों लैंग्वेज में मिलेगा, ताकि हिंदी माध्यम के बच्चों को भी कोई प्रॉब्लम ना आए क्वेश्चन को समझने के लिए। लेकिन जो ऑप्शन है वो केवल किस लैंग्वेज में होगा, इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। तो, अ, ऑप्शन को समझना कोई मुश्किल नहीं होगा और मेरी बोलने की जो लैंग्वेज रहेगी वो हिंदी रहेगी, तो मेरे ख्याल से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो स्टार्ट करते हैं इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। और ये रहा पहला question. The Indian Railway introduce country's first disposable linen kiosk at which junction in Bihar? भारतीय रेलवे ने देश का पहला एक डिस्पोजेबल लिनन कियोस्क बिहार के किस जंक्शन पर शुरू किया? बहुत इंपॉर्टेंट है। कोरोना के कारण जो है वो रेल में जाने के लिए अब आपको जो है वो तकिया हो गया, चादर होगी, है ना, ये सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी, जिसके कारण एक उन्होंने मशीन लगा दी है जिसके थ्रू आपको कुछ, अ, रुपए देने हैं, वहाँ पे डालने हैं और आपको उसके थ्रू ही जो है वो सारी चीज़ें जो है वो मिल जाया करेंगी। एक मशीन से वो बाहर निकलेगा और वो कौन से जंक्शन में स्टार्ट किए ये आपने मुझे बताना है। और बहुत ही कम दाम पे आपको बेडशीट हो गया, मास्क हो गया, सैनिटाइजर का शैशे हो गया, मतलब एक पाउच दे देंगे आपको, एक ब्लैंकेट दे देंगे, एक पुल्लो, पिल्लो दे देंगे, तकिया दे देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही कम दाम पे मिल जाएंगी। और आप देख सकते हो बिल्कुल एग्जैक्ट पिक्चर है ये उसकी, और यहाँ पे देख सकते हो कहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया वो पटना जंक्शन में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा, आपने याद रखना है कहाँ पे किया गया, पटना जंक्शन में। तो आप यहाँ पे देख सकते हो पटना जंक्शन में इसको क्या किया गया, लॉन्च किया गया। और मात्र ढाई सौ रुपये जो है वो इसकी फीस रखी गई है। ये अलग-अलग है, किसी में पांच चीज़ें होंगी, किसी में तीन होंगी, सबका दाम क्या होगा, अलग-अलग होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इंडियन रेलवे ने सेफ्टी और प्रोटेक्शन के लिए कोविड नाइन्टीन के कारण ऐसा पहला, अ, कंट्री का रेलवे, अ, जंक्शन बन चुका है जिन्होंने इस तरह की फैसिलिटी जो है वो स्टार्ट की है पटना जंक्शन बिहार के अंदर। और ये कौन सी, अ, डिवीजन के अंदर आता है, दानापुर डिवीजन के अंदर जो है वो आता है ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे के अंदर। तो याद रखना इसको। और ईस्टर्न सेंट्रल रेलवे आपको पता ही है कि कौन सा है, जो हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका, हाजीपुर में है। ईस्टर्न सेंटर रेलवे का सेंटर कहाँ पे है, हाजीपुर बिहार के अंदर, तो ये भी आपने याद रखना है। As we all know due to pandemic situation of Indian railway is not providing the bed roll और द ब्लैंकेट। मैं पहले बता चुका हूँ ट्रेवलर्स को नहीं देते ये, तो ईस्टर्न सेंटर रेलवे जो हाजीपुर का मेन सेंटर है उन्होंने ये डिस्पेंसर मशीन जो है वो लगाई है। तो याद रखना है, uh, Patna junction, Patna junction, Danapur division, automated hand sanitiser और फेस मास्क मशीन भी जो है ये लगा चुके हैं, वो भी पटना जंक्शन में लगाई गई थी। तो दोनों चीजें जो है वो आपके लिए क्या हो गई, इंपॉर्टेंट होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। An app named for frontline heroes is launched by which organization of Bihar? बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉर फ्रंटलाइन हीरोज मतलब जो, अ, कोविड नाइन्टीन के लिए, अ, लोगों की रक्षा करते हैं, उनकी टेस्टिंग करते हैं, उनका ध्यान रखते हैं, हॉस्पिटल्स के वर्कर्स हो गए या जो वॉलंटरी जो अपनी मर्जी से जो है वो लगे हुए हैं उनकी सेवा में, तो उनको नाम दिया गया फॉर फ्रंटलाइन हीरोज। उनके लिए एक ऐप लॉन्च की गई है कि किस तरह से वो अपनी इम्यूनिटी को और बढ़ा सकते हैं, किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं। वो ऐप किसने लॉन्च की है, बिहार स्कूल ऑफ योगा ने। तो उसमें उनको टेक्निक्स बताई जाएंगी किस तरह से आप जो है वो चीज़ों का यूज़ कर सकते हो, किस तरह से योगा करके अपने आप को हेल्दी रख सकते हो और दूसरों को भी हेल्दी रखने की प्रेरणा दे सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बिहार योगा, तो simple practices, uh, for frontline heroes. तो बिहार स्कूल ऑफ योगा मुंगेर बिहार, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, बिहार स्कूल ऑफ योगा का मुंगेर में। India is honoured to present this yoga routine for the front line worker to service of humanity. तो याद रखना है इस चीज को और इसको बहुत ही इंपॉर्टेंटली क्वेश्चन में मार्क कर लो। बिहार स्कूल ऑफ योगा कहाँ पे, मुंगेर में। नेक्स्ट आते हैं, election commission recommended that above the age of year a person can vote by a postal ballot in coming election of Bihar assembly. मतलब डाक मतपत्र जो है वो डाले जा सकते हैं, डाक मतपत्र, अ, डाले जा सकते हैं। ये चोन कमीशन की तरफ से, अ, सिफारिश की गई थी कि अगर इतनी से उम्र के ज़्यादा लोगों को, क्योंकि कोविड नाइन्टीन, अ, जो है वो उस टाइम पीरियड पे पीक पे था, तो जिसके कारण उन्होंने सिफारिश की कि अगर डाक मतपत्र के तरह ही जो है वो वोटिंग डलवा दी जाए तो ये अच्छा होगा, क्योंकि ज़्यादा एज है तो शायद, अ, कोरोना के संक्रमण के जो चांसेस हैं वो ज़्यादा हैं। इसलिए वैसे तो ये एज 80 ईयर्स होती है, मतलब 80 से ऊपर ऊपर जो है वो पोस्टल बैलेट आप डाल सकते हो, लेकिन, अ, चोन कमीशन ने सिफारिश की थी कि कितनी आयु से ऊपर ऊपर का ये ध्यान में लाया जाए, 65 वर्ष की ऊपर ऊपर। तो याद रखना आंसर क्या होगा, बी होगा। लेकिन ये एक्सेप्ट नहीं किया गया था बाद में, तो याद रखना कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि कितनी आयु से ऊपर ऊपर इलेक्शन कमीशन ने जो सिफारिश की थी, 65 से ऊपर ऊपर जो है वो उन्होंने सिफारिश की थी। और according to the notification of law and justice ministry, the centre after consulting the election commission of India made rules to further amend the conduction of election rule 1961। BPSC का क्वेश्चन है भैया, याद रखना है कि कंडक्शन ऑफ इलेक्शन रूल्स में आता है। कल को अगर ये ऐसी कोई चीज चेंज करनी है, पूछ सकता है आपको बीपीएससी कि कौन सी रूल्स के अंदर इसको लिया गया है।
पहले कितनी थी? 80 थी, लेकिन अब कितने की सिफारिश की गई है? पैंसठ की। लेकिन मैं आपको आगे का बता रहा हूं कि इसको एक्सेप्ट नहीं किया गया था। आगे आते हैं, Which hospital has been declared the fourth dedicated COVID nineteen hospital? भाई अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि फोर्थ डेडिकेटेड कोविड नाइनटीन हॉस्पिटल मतलब केवल कोविड नाइनटीन के बारे में ही जो है वो बात करेंगे, उन्हीं के पेशेंट्स को देखेंगे और किसी को नहीं देखेंगे। That is the fourth dedicated COVID nineteen hospital. चौथा समर्पित कोविड नाइनटीन, पूरी तरह से किसको समर्पित होगा? कोविड नाइनटीन के पेशेंट्स को। तो आंसर क्या है इसका? एम्स पटना है, याद रखना एम्स पटना। इसका मतलब क्वेश्चन से पता लग रहा है कि इससे पहले कितने थे? तीन थे। इससे पहले कितने थे? तीन थे। तो ये चौथा है एम्स पटना। तीन कौन कौन से थे? याद रखना है कौन कौन से थे। Nalanda medical college and hospital Patna में ही हो गया, Jawaharlal Nehru medical college and hospital Bhagalpur में हो गया, अनुग्रह नारायण मगध मेडिकल कॉलेज कहां पे हो गया? गया में आ गया। कहां पे आ गया? गया में। तो याद रखोगे कि ये सारे के सारे कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल थे जिसमें फोर्थ नंबर पे एम्स पटना को चुना गया है, याद रखना इसको। नेक्स्ट आते हैं, who is reappointed as additional solicitor general of India in Patna high court. Patna high court में भारत के एडिशनल अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल के रूप में किसको अपॉइंट किया गया था? उस टाइम पीरियड पे अपॉइंट किया गया था और वो कौन थे? आप यहाँ पे बाकी ऑप्शंस को एलिमिनेट कर सकते हो। कैसे एलिमिनेट करोगे? जैसे के के वेणुगोपाल कौन है? के के वेणुगोपाल जो हैं वो क्या है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है। Attorney general of India. Recently इनका टाइम पीरियड भी एक साल बढ़ा दिया गया था, खत्म हो गया था। संजय करोल जी कौन है? भाई ये सबको पता है, बहुत ही फेमस पर्सनैलिटी होगी पटना हाई कोर्ट की। कौन है? Chief justice of Patna high court Sanjay Karol ji. Lalit Kumar ji कौन है? ललित कुमार जी एडवोकेट जनरल हैं स्टेट के। क्या है? एडवोकेट जनरल ऑफ स्टेट, जो स्टेट के सारे केसेस को देखते हैं गवर्नमेंट के। तो बचा ऑप्शन कौन सा? कृष्ण नंदन सिंह। तो याद रखना additional solicitor general of India Patna high court के इंडिया की तरफ से कौन लगाए गए? कृष्ण नंदन सिंह। बहुत सी स्टेट्स में लगाए गए हैं, पटना हाई कोर्ट के याद रखना कृष्ण नंदन सिंह। एक बार मैं ऑप्शन को दोबारा रिपीट कर देता हूं क्योंकि बाकी नाम इंपॉर्टेंट है। संजय करोल जी कौन है? संजय करोल जी चीफ जस्टिस हैं पटना हाई कोर्ट के। ललित कुमार जी कौन है? एडवोकेट जनरल है स्टेट के, under article 165 advocate general appoint किया जाता है गवर्नर की तरफ से, और एडवोकेट जनरल जितने भी स्टेट के केसेस होंगे वो हैंडल करता है। K K Venugopal attorney general of India है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के जो केसेस देखेगा, एक ही लॉ ऑफिसर होता है, वो कौन होता है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, याद रखेंगे। नेक्स्ट आते हैं, which will be the name of the movie which is based on the story of Bihar cycle girl Jyoti. भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, ज्योति कुमारी पासवान पूरा नाम है इनका, याद रखना है पूरा नाम भी। और इनके बारे में सबको पता है कि बारह सौ किलोमीटर का सफर तय करके ये साइकिल से मात्र सात दिनों में ये लड़की जो है वो आ गई वापस। तो अ, इनके ऊपर मूवी बन रही है और अ, उनका इंडिया में नाम मूवी का अलग होगा, इंटरनेशनल लेवल पे भी ये रिलीज होगी और इंटरनेशनल लेवल पे इस मूवी का नाम अलग होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जामिनर पूछ सकता है क्योंकि न्यूज़ थोड़ा सा पुराना हो गया तो, लेकिन आपको पूछा जा सकता है कि आपको याद भी है या नहीं है। और उसका इंडिया में नाम किस नाम से बन रहा है? आत्मनिर्भर, मतलब सेल्फ रिलायंट। आत्मनिर्भर नाम से इंडिया में इसको रिलीज किया जा रहा है, लेकिन इंटरनेशनल नाम क्या हो गया? जर्नी ऑफ ए माइग्रेंट। ये जर्नी ऑफ ए माइग्रेंट ये इंटरनेशनल नाम है।
और बिहार की गर्ल ज्योति कुमारी जो कि गुरुग्राम से, गुड़गांव से अपने गांव वापस आई दरभंगा में कोविड नाइन्टीन के दौरान बारह सौ किलोमीटर का इसने सफ़र तय किया केवल सात दिनों में। और स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने ऑफर दी है इनको कि हमारे साथ जुड़ें, हम आपको ट्रेन करेंगे बाईसाइकिलिंग में। और ये मूवी बीस लैंग्वेज में जो है वो रिलीज़ की जा रही है। और इसको डायरेक्ट किसने किया है? शाइन कृष्णा ने। किसने डायरेक्ट किया है? शाइन कृष्णा ने, या शिने कृष्णा, किसी भी तरह से याद रख सकते हो, हमें याद रखने से मतलब है। लेकिन आपने याद रखना है, पूरा नाम याद कर लियो, ज्योति कुमारी पासवान पूरा नाम है इनका। नेक्स्ट आ जाओ, where were the human trials of Covaxin all set to begin from July ten in Bihar. मतलब सबसे पहली बार बिहार में कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है उसका जो ट्रायल है, मतलब उसके जो शुरुआती मानव परीक्षण है उसका टेस्ट जो है वो करना स्टार्ट करना था जुलाई दस से। तो वो कौन से कॉलेज में सबसे पहली बार जो है वो स्टार्ट किया गया, कौन से हॉस्पिटल में सबसे पहली बार स्टार्ट किया गया? और आंसर इसका दोस्तों बहुत ही सिंपल है, एम्स पटना। बहुत ही सिंपल सा आंसर हो गया, एम्स पटना। वही ऑप्शन जो आपको पीछे मिली, तो एम्स पटना में इसके ट्रायल जो है वो क्या हो गया, स्टार्ट हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, after getting permission of ICMR, that is Indian Council of Medical Research, उन्होंने परमिशन दे दी है कि आप ह्यूमन ट्रायल स्टार्ट कर सकते हो। पटना एम्स में इसके ट्रायल जो है वो स्टार्ट हो गए हैं। सौ लोगों के ऊपर ये ट्रायल जो है वो किया जाएगा और इसको छः से आठ महीने का जो है समय लगेगा। और इस कोवैक्सीन को प्रिपेयर किसने किया? भारत बायोटेक ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लियो कि जो ट्रायल बिहार में हुए वो कोवैक्सीन या कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो किसने प्रिपेयर की, तो भारत बायोटेक की तरफ से उसको क्या किया गया, प्रिपेयर किया गया। याद रखना है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं, who is appointed as the chairman of Bihar human right commission. Most important question, mark कर लो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बिहार मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? क्योंकि अभी तक एक्टिंग जो चेयरमैन थे वहीं चल रहे थे, मतलब एक्टिंग अध्यक्ष ही चल रहे थे टेम्परेरी तौर पे। उनका नाम क्या था? मिस्टर उज्जवल कुमार दुबे। लेकिन ये टेम्परेरी थे भाई, परमानेंट तो लगाना ही था, टेम्परेरी थे तो। तो परमानेंट किसको लगाया गया? मिस्टर विनोद कुमार सिन्हा जी को लगाया गया। किसको लगाया गया? मिस्टर विनोद कुमार सिन्हा। एक बार दोबारा से देख लो, आंसर क्या होगा? मिस्टर विनोद कुमार सिन्हा होगा, जो बिहार ह्यूमन राइट कमीशन के क्या लगाए गए हैं, चेयरमैन लगाए गए हैं। टेम्परेरी कौन थे? उज्जवल कुमार दुबे टेम्परेरी थे। शशि कुमार शर्मा कौन है? मेंबर हैं, तो याद रह गया तो ठीक है, अदरवाइज कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है भाई। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम आपको ऑप्शन में दिख रहा है, दिलमानी मिश्रा। दिलमानी मिश्रा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है बिहार के लिए, क्योंकि बिहार की जो हमारी वुमेन ह्यूमन, आप कह सकते हो कि वुमेन कमीशन है, जो वुमेन कमीशन है हमारा, तो वो उनकी चेयरमैन है, उनकी चेयरमैन है दिलमानी मिश्रा। याद रखना है, women commission, women human right commission कह सकते हो, वुमेन कमीशन कह लो, दिलमानी मिश्रा जी हैं। तो याद रहेगा विनोद कुमार सिन्हा क्या होगा, इसका आंसर होगा बिहार ह्यूमन राइट कमीशन के chairman. National human right commission के कौन है भाई, फटाफट बता दें, एच एल दत्तू। कौन है? H L Dattu, justice H L Dattu. तो ये दोनों चीजें याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। विनोद कुमार सिन्हा जी, दो बार नाम रिपीट कर चुका हूं, यहां पे भी देख सकते हो, justice Vinod Kumar Sinha, retired जज ऑफ पटना हाई कोर्ट, उनको अपॉइंट किया गया chairman of Bihar human right commission.
नेक्स्ट आते हैं, who won the best women faculty 2020 award for Bihar. Bihar से सर्वश्रेष्ठ महिला संकाय 2020 का पुरस्कार किसने जीता? तो इसको अंडरलाइन करके लिख लो अपनी कॉपी पे, इंपॉर्टेंट है। बेस्ट वुमेन फैकल्टी का अवार्ड इनको दिया गया है और ये कौन है? डॉक्टर मौसमी चौधरी। क्या है? डॉक्टर मौसमी चौधरी। कहाँ पे हैं, कौन से कॉलेज में पढ़ाती हैं ये? ये है महंत दर्शन दास महिला महाविद्यालय में ये टीचर हैं और इनको सम्मानित किया गया क्योंकि इन्होंने बालिकाओं के लिए बहुत ज़्यादा काम किए, उनको शिक्षा प्रदान करने के लिए बहुत से काम जो हैं वो किए हैं। तो याद रखना है डॉक्टर मौसमी चौधरी, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, लिख लिया करो। जो अवार्ड्स होते हैं उनकी एक लिस्ट बना लिया करो, तो ताकि जब आप पूरे साल के करंट अफेयर रिवाइज करो तो आपको बहुत ही ईजी रहे उसको याद रखना। नेक्स्ट आते हैं, who from India awarded as young person of the month by the opportunity desk for July 2020। जुलाई 2020 के लिए भारत के अवसर डेस्क से young person of the month के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों इंपॉर्टेंट नहीं है इतना ज़्यादा? बिकॉज ये हर महीने जो है वो दिया जाता है। तो, अ, जुलाई के महीने में मतलब इसको दिया गया, फिर अगस्त में दिया गया, सितंबर, तो हर महीने दिया जाता है। तो एज सच हम न्यूज़ उस टाइम पीरियड की कर रहे हैं, तो इसलिए जो है वो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। तो आंसर क्या है इसका? सिद्धार्थ सारंग। सिद्धार्थ सारंग, तो इन्होंने, अ, इनको अवार्ड दिया गया अपॉर्चुनिटी डेस्क की तरफ से, अ, young person of the month की तरफ से। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Siddharth Sarang from India is opportunity, uh, desk young person of the month, Siddharth Sarang. नाम याद रख सकते हो, अदरवाइज कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आते हैं, सिद्धार्थ सारंग को क्यों ये अवार्ड दिया गया? क्योंकि ये क्लाइमेट एक्टिविस्ट हैं, मतलब इन्होंने एनवायरनमेंट के लिए काम किया है और founder of a youth led organisation youth frontliners, इस ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण किया जिससे ये बाकियों को एजुकेट करते हैं, उनको, अ, सहायता प्रदान करते हैं, एम्पावर करते हैं यूथ को कि वो बोलें और एक्शन लें क्लाइमेट चेंज के खिलाफ, कि क्लाइमेट चेंज जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, जो जिस तरह से, अ, पूरा का पूरा एनवायरनमेंट खराब हुआ पड़ा है, उसको ठीक करने के लिए इन्होंने बहुत से काम किया। तो सिद्धार्थ सारंग भाई नाम याद रख सकते हो, अगर वैसे क्वेश्चन पूछ ले, लेकिन हर महीने दिया जाता है इसलिए ये कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आता है, how much food grains will be provided by Bihar government under mid day meal scheme. भाई अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि मिड डे मील स्कीम के अंदर जो है वो कितना किलो जो है वो अनाज दिया जाता है, कितना किलो अनाज दिया जाता है। तो फटाफट इसका आंसर दे दें भाई, मेरे बोलते बोलते आंसर आपके दिमाग में आ जाना चाहिए, आपके दिमाग में आंसर पहुंच जाना चाहिए। हिंदी में पढ़ देता हूँ, मिड डे मील योजना के तहत बिहार सरकार द्वारा कितना अनाज प्रदान किया जाएगा? तो आंसर क्या है, 8 से 12 किलो। तो ये अभी बढ़ाया गया है थोड़ा सा, ताकि, अ, जो कोविड नाइन्टीन के कारण है कि अनाज नहीं, हम साथ में क्या देंगे, पैसे भी देंगे भाई, पर छात्र हम क्या देंगे, कुछ पैसे भी देंगे, ताकि कोई भी दिक्कत उनको, अ, इस कोविड नाइन्टीन के दौरान ना आ सके। तो 8 से 12 किलो। अगर आप पांचवी क्लास तक हो, पांचवी क्लास तक तो आपको तीन सौ अट्ठावन रुपये सरकार की तरफ से दिए जाएंगे और आ, साथ ही साथ जो है वो आठ किलो अनाज भी दिया जाएगा। और अगर आप आठवीं क्लास तक हो, मतलब पांचवीं से आठवीं तक हो, तो इसका मतलब आपको बारह किलो जो है वो राशन दिया जाएगा और पाँच सौ छत्तीस मतलब फाइव थर्टी सिक्स रुपीज़ भी जो है साथ में दिए जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हो, आपको पता लग जाएगा कि eight K G food grains and rupees तीन सौ अट्ठावन मतलब three fifty eight will be given to each student of up to class five, पांचवीं क्लास तक, for the month of May, June and July. हर महीने जो है ये दिया जाएगा। और क्लास एट्थ के लिए आ, मतलब क्लास आठवीं शिक्षा तक तो बारह बारह के जी और रुपए कितने मिलेंगे, पाँच सौ छत्तीस रुपये। और इसमें कितने बच्चों को कवर करना है, दो करोड़ बच्चों को प्राइमरी और मिडिल स्कूल को कवर करना है ड्यूरिंग लॉकडाउन और समर वेकेशन पीरियड। बहुत ही अच्छा जो है बिहार सरकार की तरफ से किया गया, नीतीश कुमार गवर्नमेंट की तरफ से बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव किया गया। तो याद रखना आठ से बारह किलो। नेक्स्ट आते हैं, where will be the first plasma bank in Bihar established. यहाँ पे एक रह गया वर्ड लिखना, लेकिन आप लिख सकते हो बिहार में प्लाज्मा बैंक कहाँ बनाया जाएगा। भाई फटाफट इसका आंसर बता दो। आंसर बहुत ही सिंपल है, ये तो पता होना चाहिए, बिहार का पहला प्लाज्मा बैंक। और इसको मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में क्या कर लो, मार्क कर लो। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो इसको और आंसर मुझे बता दो। और इस मंथ का ये तीसरा क्वेश्चन की आंसर क्या होगा, एम्स पटना। भाई आंसर क्या होगा, एम्स पटना में ये बिहार का पहला प्लाज्मा बैंक खोला जा रहा है। मैं आपको एक थोड़ा सा समझा देता हूँ प्लाज्मा बैंक में क्या होता है कि जो पेशेंट कोविड नाइन्टीन से ठीक हो गए हैं, कोरोना से ठीक हो गए हैं, इसका मतलब उनमें वो सेल डेवलप हो गए हैं जो कोरोना से लड़ सकते हैं। अब जब वो डेवलप हो गए हैं तो वो अपना प्लाज्मा क्या करें, डोनेट करें। जब वो अपना प्लाज्मा डोनेट करेंगे इसका मतलब दूसरे बंदे में भी वो सेल जाएंगे और वो भी कोरोना से क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। और ये नब्बे परसेंट सक्षम तरीका माना गया है कोविड से लड़ने के लिए। तो इसलिए जो बंदे कोविड नाइन्टीन से प्रभावित थे लेकिन ठीक हो गए हैं, इसका मतलब वो अपना प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं। तो इसको कहते हैं plasma bank, that is AIIMS Patna में खोला गया है। तो आप देख सकते हो it will be started by the end of July, कि एंड ऑफ जुलाई जो है वो आप प्लाज्मा डोनेट कर सकते हो। आईसीएमआर की तरफ से परमिशन मिल गई है, जो सीरियसली इल कोविड पेशेंट है उनके ऊपर ये किया जा सकता है। और क्या होगा ये मैं आपको बता चुका हूं कि किस तरह से ये यूज होता है। और ये रिकवर्ड पेशेंट पंद्रह दिन के बाद, हर पंद्रह दिन के बाद जो है वो अपना प्लाज्मा डोनेट कर सकता है, लेकिन ये वही लोग कर सकते हैं जो कोविड नाइन्टीन से ठीक हो गए हैं। तो बीपीएससी के लिए फिर से एक क्वेश्चन आ गया कि प्लाज्मा थेरेपी क्या होती है, भाई पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं अगला question. Recently 49th death anniversary of Bhikhari Thakur organized on 10th July. Who was Bhikhari Thakur? तो मेरे ख्याल से सब बच्चों को पता होगा बिहार के कि भिखारी ठाकुर कौन थे। भिखारी ठाकुर भाई एक बहुत ही अच्छे और बहुत ही प्रख्यात भोजपुरी कवि थे। याद रखना है, भोजपुरी कवि, इनको शेक्सपियर ऑफ भोजपुरी भी कहा जाता है। यही इंपॉर्टेंट बात है, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को कवर किया। याद रखना फोर्टी नाइन्थ डेथ एनिवर्सरी को ऑब्जर्व किया गया है टेंथ ऑफ जुलाई को। तो आप यहाँ पे देख सकते हो भिखारी ठाकुर जो है वो भोजपुरी पोएट थे। सारण डिस्ट्रिक्ट में, सारण डिस्ट्रिक्ट में बिहार की जन्म हुआ था इनका। शेक्सपियर ऑफ भोजपुरी भी इनको कहा जाता है। Also known as the Rai Bahadur, Rai Bahadur भी जो है वो इनको नाम दिया गया है। उनतीस बुक्स आ चुकी हैं इनकी, जिसमें प्लेज हैं, पोइम्स हैं, अलग अलग हैं, और बहुत ही अच्छे जो इनके प्लेज हैं वो कौन से, विदेशिया और आ, कौन सा है, गबरगी चोर। तो याद रखना है विदेशिया और गबरगी चोर। विदेशिया जो है वो एक लैंग्वेज है बेसिकली, तो उसी के नाम से एक एरिया का नाम भी है, तो गबरगी चोर। तो याद रखना है ये दो बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम याद कर लियो इसके, वैसे तो बहुत सी हैं, दो याद कर लियो। सारण डिस्ट्रिक्ट में जन्म हुआ, भोजपुरी कवि हैं, शेक्सपियर और भोजपुरी कहा जाता है भिखारी ठाकुर जी को। नेक्स्ट आते हैं, who has got the award of excellence under digital India initiative by the Elets Technomedia. किसको अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस मिला है under digital India initiative by Elets Technomedia? Technomedia की तरफ से ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। फटाफट बता दे भाई आंसर क्या होगा, बहुत ही सिंपल सा आंसर है इसका। फटाफट मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर की, सोच लें आप आंसर, सोच लें पहले, अगर सोचोगे तो इसका मतलब आपको क्लियर हो जाएगा। और एक हिंट देता हूं आपको कि ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं बिहार के चीफ मिनिस्टर के नीतीश कुमार जी के, उनको ये अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस मिला है क्योंकि कोविड नाइन्टीन के कारण जो फंसे हुए लोग थे उनको हर तरह से सहूलत प्रोवाइड की है। और ये माना जाता है कि इन्होंने 21 लाख डिजर्विंग लोगों को जिनको मदद पहुंचानी थी लॉकडाउन के दौरान, इन्होंने उसके ऊपर बहुत ही अच्छा काम किया, क्योंकि ये एक आईएएस ऑफिसर हैं और इनका नाम क्या है, चंचल कुमार जी। याद रखना है चंचल कुमार जी जो कि एक आईएएस ऑफिसर है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी बिहार के नीतीश कुमार जी के रहे हैं ये। इन्होंने 21 लाख लोगों को जरूरी सेवाएं जो लॉकडाउन के दौरान मिलनी थी वो मिली हैं, इसलिए इनको ये अवार्ड जो है वो दिया गया, अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस। याद रखना है चंचल कुमार। तो आ, मैं पहले बता चुका हूँ प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे हैं, अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस इनको दिया गया है। बिहार प्रवासी सहायता आ, जो इस अवार्ड को कहा जाता है ऑलरेडी, तो एलिट्स टेक्नोमीडिया की तरफ से ये दिया गया 12 जुलाई को। और साथ ही याद रखना है कि क्यों मिला, क्योंकि इन्होंने सुविधाएं पहुंचाई 21 लाख लोगों को जो कि लॉकडाउन के दौरान पहुंचानी थी, तो बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव इनके द्वारा रहा है। और उसमें फाइनेंशियल असिस्टेंस जो और भी सरकार की जो सुविधाएं थी वो भी उन्होंने वहां तक पहुंचाई हैं। तो याद रखेंगे चंचल कुमार। नेक्स्ट आते हैं अगला question, recently Shivdas Pandey passed away, with which field he was associated? कौन सी फील्ड से उनका संबंध था? और आप फोटो देख पा रहे हो, बहुत ही हंसमुख सा चेहरा उनका, शिवदास पांडे। और मेरे ख्याल से काफ़ी बच्चों को ये पता होगा कि शिवदास पांडे जो हैं वो कौन थे। उनके पुस्तकें और अगर आप देखोगे उनके गीत, प्रेम गीत भी उन्होंने लिखे हैं, और इसलिए हम आंसर क्या लगाएंगे, लिटरेचर। तो आंसर क्या हमारा होगा, लिटरेचर।
तो शिवदास पांडे जी, तो पहले हमने भिखारी ठाकुर जी किया, अब शिवदास पांडे जी कर रहे हैं। डॉक्टर शिवदास जी ने जीवन काल में कई महत्वपूर्ण ग्रंथों, उपन्यासों और काव्यकृतियों की रचनाएं की। अंग्रेजी में भी कई पुस्तकें और प्रेम गीत लिखे। व्यंगन लेखन में उनकी महारत थी, व्यंग करते थे। उनकी रचनाओं में चाणक्य तुम लौट आओ, गौतम गाथा, कुरुक्षेत्र में कवि, सुबह के सितारे, द्रोणाचार्य, मैं हूं नचिकेत और नदी प्यासी, सागर मथा कितनी बार और प्रमुख हैं। ये याद कर सकते हो, जितनी बार आप पढ़ोगे उतनी बार ही आपको याद हो जाएगा कि किसकी हैं ये, शिवदास पांडे जी की हैं। राष्ट्रीय एकता पुरस्कार व साहित्य विभूषण सम्मान के अलावा केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय की ओर से इन्हें साधना सम्मान भी हासिल किया गया है। तो मतलब आपको अगर अवार्ड याद रह जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबसे जरूरी है कि इनकी बुक्स के नाम आपको पता होना चाहिए। शिवदास पांडे जी, चाणक्य तुम लौट आओ, मतलब ये बात कर रहे हैं कौटिल्य के बारे में। गौतम गाथा, उनके बारे में बात हो रही है, लाइक हम कह सकते हैं कि महात्मा बुद्ध के बारे में बात हो रही है। कुरुक्षेत्र में कवि के बारे में बात हो रही है। सुबह के सितारे, द्रोणाचार्य, मैं हूं नचिकेत, नदी प्यासी, सागर मथा कितनी बार। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है आपने। नेक्स्ट आते हैं, Ford company Chowk in Bihar Purnia district will be renamed as. Ford company Chowk जो बिहार के पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में है उसको किस नाम से जाना जाएगा, बदल के किस नाम से रखा जाएगा? याद करना है आपने किस नाम से रखा जाएगा। और वहां पे जो मधुबनी चौक से माता चौक तक जो रोड जाती है उसका भी रोड का नाम चेंज किया जा रहा है, इसी नाम से रखा जा रहा है। और वो कौन से नाम से? सुशांत सिंह राजपूत चौक। भाई याद रखना है सुशांत सिंह राजपूत चौक। मैं आपको पिछले न्यूज़ में भी बता चुका हूं कि सुशांत सिंह राजपूत जी का निधन हो गया था, जिसके कारण अब इनके नाम से एक चौक जो है वो रखा जा रहा है, क्योंकि इनके जो बुजुर्ग थे वो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे। खुद तो ये पटना में जन्म हुआ था, लेकिन इनके जो बुजुर्ग थे वो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे, तो वहां पे चौक का जो नाम है वो रखा जा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो सुशांत सिंह राजपूत चौक के नाम से जाना जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि फोर्ड कंपनी चौक को अब इस नाम से जाना जाएगा, और मधुबनी चौक से माता चौक तक जो रोड जाती है उसका नाम भी सुशांत सिंह राजपूत पथ जो है वो रख दिया गया है। और ये कहाँ पे है? पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में। तो पूछा जा सकता है कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। नेक्स्ट आते हैं, recently 104th birthday of Satyendra Narayan Sinha is celebrated. Who was Satyendra Narayan Sinha? भाई ये अगर आप क्वेश्चन का आंसर दे देते हो तो इसका मतलब आपको बिहार के बारे में अच्छी खासी नॉलेज जो है, है और आप आराम से बिहार के पेपर को क्लियर कर सकते हो। और अगर मैं आपको बता दूं कि वो कौन थे तो इसका मतलब आपको आंसर को मैच करना होगा मेरे साथ। वो कौन थे? वो थे बोथ ए एंड बी, भाई चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं बिहार के 1989 से लेके 1989 तक ही, मतलब ऑलमोस्ट 10 महीने जो है वो उन्होंने अपनी कुर्सी को संभाला है।
लेकिन वो मार्च में बने थे, दिसंबर में जो है वो हट गए थे। फिर एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे हैं वो पहले 1961 से लेकर 1963 तक, 61 से लेकर 63 तक। तो चीफ मिनिस्टर भी याद रखना है, नाइनटीन चीफ मिनिस्टर थे वो, और आ, आ, साथ ही साथ आप कह सकते हो एजुकेशन मिनिस्टर भी थे। सत्येंद्र नारायण सिन्हा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो 12 जुलाई को उनका जन्म हुआ था औरंगाबाद में, तो 12 जुलाई को हमने उनकी जयंती जो है वो क्या की है, सेलिब्रेट की है। और also known as the Chhote Sahab, he was seven member seven time member of parliament from the Aurangabad constituency, याद रखना है औरंगाबाद कॉन्स्टिट्यूएंसी से। और तीन बार जो है वो एमएलए रह चुके हैं एंड बिहार लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी एक बार रह चुके हैं। तो कितना बड़ा कद जो है वो उनका होगा उस टाइम पीरियड पे आप सोच सकते हो। और नाइनटीन चीफ मिनिस्टर बिहार के रह चुके हैं और एजुकेशन मिनिस्टर भी रह चुके हैं, ये दोनों चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, which district of Bihar was ranked first under M G NREGA, मतलब Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act जो 2005 में आया उसमें सबसे पहला स्थान जो है वो किस डिस्ट्रिक्ट को मिला है कि उन्होंने सबसे ज़्यादा रोजगार जो है वो प्रोवाइड किया है, तो उस जिले का नाम जो है वो आपने मुझे बताना है। बिहार के किस जिले को मनरेगा के तहत पहला स्थान मिला है? तो भाई इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है, याद रखना है। एक ऑप्शन और ऐड कर लो चाहे इसके अंदर, चाहे आप सीधा ही आंसर लिख लो कि आंसर क्या होगा, किशनगंज होगा। आंसर क्या होगा, किशनगंज। किशनगंज का सबसे पहला स्थान हुआ है। खगड़िया जो है वो सबसे निचला स्थान है, खगड़िया का सबसे निचला स्थान जो है वो दिया गया है। इवन अगर आप यहाँ पे पटना ऑप्शन में भी देखोगे तो पटना का रैंक भी जो है वो बहुत नीचे है, सतारवां रैंक जो है वो पटना का है। खगड़िया जो है वो सबसे नीचे है, लेकिन याद रखना है पहला रैंक किसको मिला, किशनगंज को मिला। लिख लो क्योंकि कोई भी ऑप्शन इसके अंदर नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जिलों में मनरेगा के तहत किए गए कार्य और उनसे मिलने वाले रोजगार के आधार पर ग्रामीण विभाग, विभाग विकास विभाग की तरफ से ये रैंकिंग को जारी किया गया है। ये जिलों की रैंकिंग है पूरा कार्य देने के लिए, और किशनगंज जो है वो सबसे ऊपर है भाई, याद कर लो इसको, लिख लो, किशनगंज सबसे ऊपर है, खगड़िया सबसे निचले पायदान पर है। अंक याद करने की जरूरत नहीं है, ना ही अंक आपसे किसी ने पूछने हैं, लेकिन खगड़िया जो है वो सबसे निचले स्थान पर है। पटना का रैंक जो है वो सतारवें नंबर पर है, तो इस चीज को याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले नंबर पर जो है वो किसको स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which player from Bihar won the A Khan Smriti online blitz chess championship? Chess championship A Khan Smriti online blitz chess championship, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है चेस चैंपियनशिप के अंदर, और मेरे ख्याल से काफी बच्चों को इनके बारे में पता होगा कि किसने इस चेस चैंपियनशिप को जीता है। और ये तीन भाई बहन है, मेरे ख्याल से अब आपको शायद आंसर पता गया लग गया होगा, और बहुत ही इंपॉर्टेंट चेस के प्लेयर हैं कुमार गौरव, तो नाम याद रखोगे कुमार गौरव। इन्होंने ऑनलाइन जो चेस चैंपियनशिप हुई थी जिसका नाम है A Khan Smriti online blitz chess championship, वो जीत लिया कुमार गौरव भाई, नाम याद रखेंगे।
Who became the first visually impaired IAS officer of the country which is a resident of Bihar? भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही अगर आप कहोगे कि यहाँ से आपको प्रेरणा मिल सकती है, बहुत ही मोटिवेट यहाँ से हो सकते हो। विजुअली इम्पेयर्ड हैं, कम रोशनी है उनकी, नेत्रहीन आईएएस अधिकारी के तौर पे किन्हें चुना गया जो कि बिहार के निवासी हैं, जो कि किसके निवासी हैं? बिहार के निवासी हैं। तो आंसर क्या है उसका? राजेश कुमार जी। और काफ़ी इंटरव्यूज इनके आए ताकि जो है वो लोग प्रेरित हो सकें ऐसी चीज़ों से। अब इनको झारखंड कैडर मिला है, झारखंड में ये अपॉइंटेड है as a deputy commissioner, Bokaro district में इनको लगाया गया है। लेकिन नाम जरूर याद रखना है और मोटिवेट जरूर होना है यहाँ से। राजेश कुमार जी, इन्होंने एक बुक भी लिखी है पुटिंग आई इन आईएएस, तो है ना, तो पुटिंग आई इन आईएएस, तो आई एज है भाई इसका मतलब, आई ए एस का मतलब आई एस। तो ये बहुत ही मोटिवेटिंग है और आप लोग भी तैयारी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ भाई हमारा इतना लेवल नहीं है कुछ नहीं, सब लोग सेम है, सिर्फ इंटरेस्ट की बात है, आपने इंटरेस्ट डेवलप करना है देश की सेवा करने के लिए, तो आप जो है वो आई ए एस जरूर बनोगे। तो राजेश कुमार जी भाई नाम याद कर लो, मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ ताकि थोड़ा सा मोटिवेटेड रहो आप। तो ये उनकी पिक्चर है जिनको झारखंड में बोकारो डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिप्टी कमिश्नर लगाया गया है। तो आप सोच सकते हो कि कितनी अच्छी बात रही कि फर्स्ट विजुअली इम्पेयर्ड ऑफिशियल जिनको आ, आ, किसी डिस्ट्रिक्ट का चार्ज दिया गया। याद रखना ये पूरे इंडिया के पहले ऐसे नेत्रहीन हैं जिनको पूरी डिस्ट्रिक्ट का चार्ज दिया गया है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? धनुरा से बिलोंग करते हैं, पटना से बिलोंग करते हैं। और इन्होंने एक बुक भी लिखी थी पुटिंग आई इन आईएएस। और विजुअली इम्पेयर्ड आईएएस ऑफिसर को कहाँ पे लगाया गया? बोकारो डिस्ट्रिक्ट में एज ए कलेक्टर लगाया गया है। भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे राजेश कुमार जी का नाम। नेक्स्ट आते हैं, how much grant will be provided by state government for the production of the coloured fish, ताकि भाई रोजगार पैदा हो सके, किसानों का जो आय का लक्ष्य लेके चले हम 2022 तक हमने दोगुनी आय कर देनी है, तो उसके लिए आपने बताना है कि कितने परसेंट जो है वो सुविधा जो है वो सरकार की तरफ से दी जाएगी, सरकार की तरफ से अनुदान दिया जाएगा। बताएं भाई कितना होगा। और ये जनरल और एससी और शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब कास्ट के लिए अलग अलग है, तो कितना होगा? 40% जनरल के लिए और 60% जो है वो एससी एसटी के लिए। तो आंसर क्या होगा? बी होगा। 40% अनुदान जो है वो जनरल कैटेगरी को मिलेगा, 60% जो है वो एससी एसटी को मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बिहार के भिन्न जिलों में रंगीन मछली, अलंकारी मछली का हब बनाने की योजना है। तो इसमें क्या होगा? रंगीन मछली का उत्पादन, बिक्री और एक्वेरियम निर्माण के माध्यम से अधिक से अधिक युवाओं और महिलाओं को रोजगार देने का लक्ष्य है, क्योंकि 2022 तक हमने आय को क्या कर देना है, दुगना कर देना है। रंगीन मछली का उत्पादन सामान्य वर्ग के लिए 40%, एससी एसटी ओबीसी और महिलाओं के लिए कितना है, 60%। याद रखना है महिलाएं भी इसके अंदर आती हैं। आ, इसको 8 जिलों में जो है वो स्टार्टिंग में लागू किया गया, धीरे धीरे करके इसको सारे जिलों में जो है वो स्टार्ट कर दिया जाएगा। पटना, मुजफ्फरपुर, पश्चिम चंपारण सहित 8 जिलों में इसको क्या किया गया, लागू किया गया है, लेकिन अदरवाइज इसको पूरे पटना, पूरे आप बिहार में कह सकते हो इसको लागू किया जाएगा।
नेक्स्ट आते हैं, which app will be used for water planning during plot to plot survey. जब जाके भाई सर्वे करेंगे, देखा जाएगा कि कितने लैंड के ऊपर पानी है, कितना पानी जो है वो दिया जा रहा है और कितने पानी की ज़रूरत है उसमें। तो फिजिकली जाके वहाँ पे जाके जो जल विभाग के कार्यकर्ता हैं वो जाके देखेंगे और कौन सी ऐप के थ्रू जो है वो उसके अंदर अपलोड किया जाएगा ताकि देखा जाए कि कितने पानी की ज़रूरत है। तो आपने मुझे बताना है उस ऐप का नाम क्या है भाई। तो आंसर क्या है इसका? कृषि जल। याद रखना है कृषि जल, और पूरी वाटर प्लानिंग की जाएगी, कितना पानी चाहिए, कितनी और आवश्यकता है, ये सारा कुछ देखा जाएगा। क्योंकि जल जीवन मिशन के तहत, जल जीवन मिशन सब बच्चों को पता है कि 2024 तक सारे जो भी रूरल हाउस होल्ड है, ग्रामीण इलाके हैं, उनमें पानी जो है वो पहुंच जाए, ये योगदान जो है वो रहेगा और इस ऐप के थ्रू उसका निरीक्षण किया जाएगा, कृषि जल। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, recently Kailash Jha has passed away. Kailash Jha का निधन हो गया, वो किस फील्ड से एसोसिएटेड थे, किस आ, से साथ संबंध रखते थे भाई, ये चीज़ बता देने में मुझे। और आज ऐसे दो तीन क्वेश्चन हम कर चुके हैं कि आ, आ, जो किसी ना किसी फील्ड से रिलेटेड हम बात कर रहे हैं, और वो किससे रिलेटेड रखते थे, वो थे लिटरेचर से। फिर से आंसर क्या आ गया भाई, लिटरेचर आ गया, याद करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हिंदी के बहुत चर्चित कवि कैलाश झा किंकर का निधन हो गया, कोरोना वायरस के संक्रमण के कारण उनका निधन हो गया। कोरोना के कारण बहुत ही हमने लोग खोए हैं, ऋषि कपूर जी हम खो चुके हैं, और भी बहुत सी महत्वपूर्ण पर्सनैलिटीज़, इरफान खान जी हम खो चुके हैं। तो बहुत से लोग जो हैं वो हम इस कोरोना के दौरान खो चुके हैं। वे हिंदी अंगिका की पत्रिका कौशिकी के संपादक थे। भाई याद रखना है उनकी पत्रिका का नाम कौशिकी, और आ, कौन से लिटरेचर से संबंध रखते थे, हिंदी के बहुत चर्चित कवि थे। और नाम क्या था उनका, यस नाम क्या था, कैलाश झा जी। और उनका फोटो आप यहाँ पे देख सकते हो ताकि आपको थोड़ा सा याद रहे। नेक्स्ट आते हैं, under social vulnerability index how many districts of Bihar declare as weakest district. Weakest district घोषित कर दिया, कमजोर जिले घोषित कर दिए गए। सामाजिक वैधता सूचकांक के तहत बिहार के कितने जिलों को सबसे कमजोर जिलों में घोषित कर दिया गया है। मतलब वो कह दिया गया कि कोरोना के कारण जो है वो ज़्यादा देर तक लड़ नहीं पाएंगे ये, और सबसे संवेदनशील जिले हैं और सबसे कमजोर जिलों में उनका नाम जो है वो आया है। तो कितने जिले आएंगे भाई, ये आपने मुझे बताना है, कितने जिलों को आंका गया है इसके अंदर। मैं आपको लिस्ट भी दिखाऊंगा, आ, बहुत से जिले उसमें आ, बिहार के आए हैं। तो पूरे इंडिया में 20 जिले घोषित किए गए हैं जो सबसे कमज़ोर जिलों में आंके गए हैं। और कमज़ोर जिलों में आंके जाने का मतलब है कि उनकी वल्नरेबिलिटी, मतलब उनकी जो संवेदनशीलता है वो बहुत ज़्यादा है। और 8 ऐसे ज़िले हैं जिनको सबसे वीक ज़िले में से नापा गया है। तो आप देखोगे इसमें जो है वो 20 के 20 ज़िले की लिस्ट है, जिसमें मध्य प्रदेश का सतना जो है वो सबसे ऊपर है। लेकिन अगर आप बिहार के देखोगे कितने मिलेंगे आपको, 8 मिल जाएंगे भाई, 8 मिल जाएंगे। अब सब बच्चे अपने अपने डिस्ट्रिक्ट के देख रहे हैं कि भाई हमारा है या नहीं है, तो भाई देख लो है या नहीं है। तो अब तो कोविड नाइन्टीन और दोबारा से बढ़ना स्टार्ट हो गया, तो इसलिए अपना ध्यान रखें, क्योंकि अगर आपने थोड़ी सी भी ढिलाई कर दी तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आपको हो सकती है, क्योंकि एग्जाम्स हैं आपके महत्व महत्वपूर्ण। घर पे बैठो, StudyIQ का चैनल खोलो और पढ़ते जाओ, बस पढ़ोगे आराम से बैठो, मौसम अच्छा है, आराम से बैठ के पढ़ते रहो। नेक्स्ट आते हैं, first person from Bihar who laid the foundation stone for propose temple in 1989। भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एक अलग तरीके से हमने क्वेश्चन को कवर किया है। इसको याद रखना है आपने कि ये वो पहला बंदा है या पहला बिहार से बंदा है जिन्होंने ऑलरेडी जो फाउंडेशन स्टोन की हम बात कर रहे थे राम मंदिर की, तो वो रख दिया था, वो रख दिया था। और उनका नाम जो है वो बेसिकली क्या है, याद रखोगे भाई, यस, कमेश्वर चौपाल और चौपल, याद रखोगे कमेश्वर चौपल जिन्हें पहले ही नींव पत्थर 1989 में रख दिया था। मैं आपको फोटो दिखाता हूं, याद आ जाएगा शायद आपको। ये हैं कमेश्वर चौपल जी। उन्होंने 9 नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे मतलब 1989 को एक फाउंडेशन स्टोन रख दिया था after he picked up by the VHP, Vishwa Hindu Parishad की तरफ से इनका नाम जो है वो प्रपोज किया गया था कि आप उस पत्थर को जो है वो रखोगे। In one of the biggest node of election bound Bihar, the Ram Temple Trust include Dalit BJP leader Kameshwar Chaupal as its member, ताकि लोगों में मैसेज जाए कि ऐसा कुछ नहीं है कि दलित भी जो है वो आगे बढ़ सकता है, दलित भी जो है वो सामान्य वर्ग के बराबर है, तो कोई भी भेदभाव उसमें नहीं है। ये मैसेज देने के लिए जो ऐसा किया गया यहाँ पे, और बहुत ही अच्छा मैसेज लोगों तक पहुंचा भी उस टाइम पीरियड पे। इवन आज भी जो है वो लोगों को चाहिए कि सब लोग जो है वो सामान्य ही माने जाए, किसी को भी ऊंचा नीचा ऐसा नहीं मानना चाहिए। Chaupal had unsuccessfully contested 2014 Lok Sabha election from Supaul in Bihar. हार गए थे ये 2014 में, लेकिन आ, फिर भी आपने नाम तो भाई याद रखना है कमेश्वर चौपल जी, जिन्होंने विश्व हिंदू परिषद की तरफ से आ, पहली बार जो है वो राम मंदिर का वहां पे फाउंडेशन स्टोन रखा था। ये नाम आपने याद कर लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं, sand from which river in Bihar Gaya will be used for Bhumi Pujan of Ram temple in Ayodhya. क्योंकि मेन मेन नदियां जो हैं पूरे इंडिया की, वहां से कुछ कुछ मिट्टी को मंगवाया गया है थोड़ी थोड़ी, ताकि सभी पूरे देश की मिट्टी जो है वो वहां पे नींव पत्थर के टाइम पीरियड पे जब भूमि पूजन होगा तब उसको उसका क्या कर सकें, यूज कर सकें, और वहां पे पूरा देश जो है वो एक तरह से वहां पे समर्पित होगा। तो बिहार के गया से किस नदी की रेत का उपयोग अयोध्या में निर्माण राम मंदिर के निर्माण की पूजा में किया जाएगा? तो बताना है भाई आंसर क्या होगा, बहुत ही सिंपल आंसर है। और आंसर क्या है दोस्तों, फाल्गु रिवर या फल्गु रिवर। तो याद रखना है फाल्गु रिवर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको शायद पता होगा, जो थोड़ा सा रिलीजियस माइथोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं बच्चे उनको शायद पता होगा, जो भगवान राम हैं, माता सीता हैं और भगवान लक्ष्मण हैं, इन्होंने अपने पिता जो दशरथ जी थे उनका पिंडदान जो है वो फाल्गु रिवर पे किया था। तो याद होना चाहिए, इसको एफ से भी लिख सकते हो, फाल्गु एफ से भी लिखा जा सकता है, पी से भी लिखा जा सकता है, तो याद रखना है। तो जो स्टोरी मैंने आपको बताई है, और सात समुंदर जो है उनकी मिट्टी, उनका पानी और इंपॉर्टेंट रिलीजियस रिवर जो भी इंडिया में है उनकी मिट्टी जो है वो भूमि पूजन के लिए मंगवाई गई है, ताकि कोई भी तरह का समुदाय या कोई भी तरह का जो शहर है वो छूट ना जाए और हर तरह के लोग जो हैं वो उसमें समर्पित हों। तो ये विषय के कारण बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव जो है वो रहा। Nitish Kumar government in Bihar has decided the inefficient government employees over dash age will be removed under the compulsory retirement provision amid coronavirus impact. अब क्या होगा कि कोरोना वायरस के कारण भाई बहुत से लोग जो हैं वो सही से काम नहीं कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि जो बंदे गवर्नमेंट सर्विस के अंदर हैं और वो अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं तो उनको भाई इससे अच्छा है कि उनको रिटायरमेंट दे दें ताकि और भर्तियां की जा सकें और लोगों को शामिल किया जा सके। तो ये बहुत ही अच्छा होगा और ये बहुत ही अच्छा निर्णय जो है वो आप कह सकते हो कि लिया गया है बिहार गवर्नमेंट की तरफ से। और ये निर्णय जो लिया गया है वो कितनी उम्र के लोगों के लिए लिया गया है, जो 50 से ऊपर ऊपर है। तो याद रखना आंसर क्या होगा, जो 50 से ऊपर ऊपर है उनको कंपलसरी रिटायरमेंट दे दी जाएगी भाई, आ, कि कोरोना वायरस का इम्पैक्ट बहुत है, घर पे बैठो आप, है ना, तो आपकी जगह पे और कोई बंदा रख लेंगे, लेकिन आपको जो है वो पेंशन तो जो चल रहा है सरकार का रूल वो होगा ही होगा। तो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट्स को कहा है कि स्क्रीनिंग कमेटी बनाए भाई, हर साल का रिव्यू लें कि जो अफसर सही तरह से काम नहीं कर रहे और जिनकी उम्र 50 साल से ऊपर है और जो सर्विस में 30 साल जो हैं वो हो चुके हैं उनको, या तो 50 साल से ऊपर है या 30 साल सर्विस में हो चुके हैं, उनको जांचा जाए कि वो सही काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। Such a system is already force in the centre government, centre government में ऑलरेडी चल रहा है, but for the first time किसी स्टेट गवर्नमेंट ने इसको लागू किया है और वो कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है, बिहार गवर्नमेंट है, नीतीश कुमार गवर्नमेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, Which university in Bihar become first university who organised online exam for PhD? बहुत ही चर्चा का विषय रहा कि पीएचडी के exam कैसे लें भाई कोरोना के कारण, और वो लेने भी जरूरी है पीएचडी के exam क्योंकि उनका पेपर पब्लिश होता है, बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो इसलिए ये पहला विश्वविद्यालय बना जिसने ऑनलाइन परीक्षा का आयोजित किया पीएचडी के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मार्क कर लो और याद रखना है, ये पूर्णिया यूनिवर्सिटी है और ये पूरे इंडिया की ऐसी पहली यूनिवर्सिटी है, ना कि बिहार की, पूरे इंडिया की ऐसी पहली यूनिवर्सिटी है जिन्होंने पीएचडी स्टूडेंट्स के लिए ऑनलाइन exam लिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आ, कोरोना संक्रमण की वजह से जारी लॉकडाउन के दौरान बिहार में पहली बार किसी विश्वविद्यालय ने पीएचडी की ऑनलाइन परीक्षा ली है। पूर्णिया विश्वविद्यालय ने पीएचडी कोर्स वर्ग की ऑनलाइन परीक्षा का सफल आयोजन कर बिहार का ही नहीं बल्कि पूरे देश में कीर्तिमान स्थापित किया है। जो उनके कुलपति हैं प्रोफेसर राजेश सिंह जी, आ, सीधी निगरानी में ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन हुआ जिसमें शत प्रतिशत विद्यार्थी शामिल हुए। और ये भी एक बहुत अच्छी बात है कि 100% इनरोलमेंट थी, क्योंकि अभी मैं एक दो दिन पहले न्यूज़ में एक आर्टिकल पढ़ रहा था, उसमें लिखा हुआ था कि जो ऑनलाइन परीक्षाएं होती हैं उसमें जो अध्यापक हैं वहीं exam दे रहे होते हैं बच्चों के, ताकि जो आप कह सकते हो कि जो अटेंडेंस है वो ज़्यादा आए, क्योंकि बच्चे आते ही नहीं ऑनलाइन। ये यहाँ पे एक बहुत अच्छा मैं कहूँगा कि रहा कि हंड्रेड परसेंट जो है वो वहाँ पे क्या थे, विद्यार्थी शामिल थे। तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव, पूर्णिया यूनिवर्सिटी याद रखेंगे। Next, who is appointed as state election commissioner of Bihar? भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया क्वेश्चन, क्योंकि जिस हिसाब से उस टाइम पीरियड पे इलेक्शन थे बिहार के, तो आपको पता होना चाहिए कि स्टेट इलेक्शन कमिश्नर बिहार के किसको लगाया गया है। तो आंसर क्या होगा इसका? इसका आंसर होगा दीपक प्रसाद जी। तो याद रखना है आंसर क्या है इसका, दीपक प्रसाद जी। ये बिहार गवर्नमेंट ने आईएएस ऑफिसर और दीपक प्रसाद जी को नया स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जो है वो लगाया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, उनका फोटो देख सकते हो, याद रहेगा आपको स्टेट इलेक्शन कमिश्नर कौन थे, पूछा जा सकता है क्योंकि इलेक्शन हुए थे और इनको दीपक प्रसाद जी को लगाया गया और उनका नाम जो है वो क्लियर कर दिया अपॉइंटमेंट के लिए। और क्योंकि जिस हिसाब से पंचायत के इलेक्शन भी हैं अगले साल, इसीलिए, और इस साल वैसे भी इलेक्शन है तो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। मार्च से इनकी जगह खाली थी और जो कमिश्नर थे अशोक कुमार चवन, उनका टाइम पीरियड जो है वो पूरा हो चुका था, तो इसीलिए जो है वो इनको लगाना ज़रूरी हो गया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं, new technology has been emerged for the treatment of corona patients in Bihar, what is the name of this technique? Bihar में कोरोना मरीजों के इलाज के लिए नई तकनीक सामने आई है, इस तकनीक का नाम आपने मुझे बताना है। और एक बहुत ही अच्छा सा इनिशिएटिव जो है वो किया गया है और इस टेक्निक का नाम जो है वो दोस्तों क्या है, याद रखना है आपने इसको, और इसका नाम है आईकोमा। याद रखना है क्या नाम है, आईकोमा। आई कोरोना नहीं है भाई, आईकोमा, K O M A. In view of increasing infection and severe condition of corona patient in the state, the Institute of Medical Science AIIMS Patna ने एक नई टेक्निक को अडॉप्ट किया। याद रखना है किसने किया, एम्स पटना ने। क्या होगा इसके अंदर? First to start treating corona sufferers through plasma therapy. मैं पहले ही बता चुका हूं, सबसे पहला प्लाज्मा बैंक यहीं पे बनाया गया एम्स पटना में और ये सक्सेसफुल भी रहा। But for patient who are having difficulty breathing due to corona, जिनको बहुत ही ज़्यादा uh, जो है वो डिफिकल्टी है ब्रीथ करने में, उनको वेंटिलेटर दिया जाएगा। उसको क्या नाम दिया गया, आईकोमा, ताकि उनकी सांस को दोबारा से सही ढंग से जो है वो चलाया जा सके, वो सही ढंग से सांस ले सकें। इसके लिए एक नया वेंटिलेटर बनाया गया आईकोमा नाम से। The process of continuing the supply of blood to the body by resting the heart and lungs immediately when the respiratory activity is blocked is called ecoma therapy या आईकोमा थेरेपी। तो याद रखना है, जब ब्लड जब सांस लेने में दिक्कत आए तो ब्लड की सप्लाई तो कंटिन्यू रखते हैं, ये हार्ट और लंग्स को जो है वो क्या कर देते हैं, रेस्ट मोड पे भेज देते हैं, जिसके कारण उनकी एक्टिविटी जो है वो दोबारा से रिस्टोर हो जाती है और इसको थेरेपी को क्या नाम दिया जाता है, आईकोमा। AIIMS is the first to start treating corona sufferer through plasma therapy also has been successful. भाई इस बात को भी याद रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इससे पहले भी मैं आपको ये बात बता चुका हूं। नेक्स्ट आते हैं, who is appointed as the one chairman of BPSC. भाई अगेन इंपॉर्टेंट, बीपीएससी के चेयरमैन कौन लगाए गए हैं? One of the chairman of BPSC.
बिहार लोकसभा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन है? श्री शुभेंद्र कुमार चौधरी। और बहुत ही खास बात रही इनकी अपॉइंटमेंट में कि पहले इनको बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का क्या लगा दिया गया था, इनको जो है वो लगा दिया गया था मेंबर, लेकिन बाद में इनको क्या बना दिया गया, चेयरमैन। तो याद रखना है शुभेंद्र कुमार चौधरी जी को क्या बना दिया गया है, बीपीएससी का चेयरमैन बना दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो उनका फोटो कि लखीसराय के पूर्व डीएम शुभेंद्र कुमार चौधरी को वीआरएस स्वीकृति के एक दिन बाद ही, जिस तरह जिस दिन इन्होंने अपनी स्व इच्छा से रिटायरमेंट ले ली, उसके अगले दिन ही इनको बिहार लोकसभा का, बिहार लोक सेवा आयोग का क्या बना दिया गया, अध्यक्ष बना दिया गया। मतलब इनको जो है वो बिहार लोक सेवा आयोग का चेयरमैन बना दिया गया। बीपीएससी सदस्य के रूप में पूर्व डीएम दो साल से ज्यादा समय तक रहेंगे। याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि पहले इनको क्या बनाया गया था, मेंबर, बाद में क्या बना दिया गया, चेयरमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। Recently Ram Awadhesh Singh passed away, he was associated with which field? कौन थे वो जिनका राम अवधेश सिंह नाम है और उनका देहांत हो गया, और उनका फोटो आप यहाँ पे देख सकते हो। राम अवधेश सिंह का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? और आप फोटो से देख सकते हो जिस सबक, जिस तरह से उनका ड्रेसअप है तो पता लग रहा है वो कौन थे। वो कौन थे भाई, पॉलिटिशियन थे। याद रखना है पॉलिटिशियन थे। इनको god father of Mandal commission भी कहा जाता है। मंडल कमीशन मेरे ख्याल से सब बच्चों को पता होगा, जिसमें बैकवर्ड क्लासेस के बारे में बताया गया, जिसमें ओबीसी के कोटा के बारे में बताया गया, पचास परसेंट कोटा के बारे में बताया गया। तो पॉलिटिशियन थे, तो याद रखना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो Indian politician, renowned social justice leader of India. ये बिहार विधानसभा के मेंबर रह चुके हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं लोकसभा के, राज्यसभा में भी जो है वो रह चुके हैं। इनको god father of Mandal commission, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, और पेरियार ऑफ नॉर्थ भी इनको कहा जाता है, पेरियार ऑफ नॉर्थ। ये एक बार मेंबर भी बने थे national commission for backward classes. और पेरियार वैसे आपको पता है ईवी रामास्वामी जी को कहा जाता है, पेरियार ईवी रामास्वामी पूरा नाम है, लेकिन पेरियार ऑफ नॉर्थ किसको कहा जाता है, जिन्होंने सोशल वर्कर्स के थ्रू काम किया, वो किसको कहा जाता है, वो कहा जाता है इस पर्सनैलिटी को जिनका नाम क्या है, राम अवधेश सिंह। याद रखोगे भाई आप इसको। नेक्स्ट आते हैं अगला, recently Lalji Tandon passed away, he was governor of Bihar. वो कौन से गवर्नर थे, अपने नंबर वाइज बताना है कि वो कौन से गवर्नर जो हैं वो रह चुके हैं। अभी तो वो मध्य प्रदेश के गवर्नर थे लालजी टंडन, उनका निधन हो गया, लेकिन वो बिहार के भी गवर्नर रह चुके हैं रिसेंटली ही, मतलब एक साल तक वो बिहार के गवर्नर ऑलमोस्ट रहे हैं। और वो कौन से गवर्नर थे, अट्ठाईसवें गवर्नर थे भाई, याद रखना है, ट्वेंटी एट्थ गवर्नर ऑफ बिहार। 2018 में उनकी अपॉइंटमेंट हुई थी अगस्त में, और 2019 तक वो रहे हैं जुलाई तक। तो इसका मतलब ऑलमोस्ट एक साल तक वो रहे हैं, और फिर उनको मध्य प्रदेश का जो है वो गवर्नर लगा दिया गया था। तो आप यहाँ पे देख सकते हो as a governor of Bihar उन्होंने एकेडमिक एक्टिविटीज जो स्टेट यूनिवर्सिटीज के हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा योगदान दिया है। तो लालजी टंडन जी का देहांत हुआ रिसेंटली। याद रखना है कि जो बिहार के गवर्नर थे वो बाद में मध्य प्रदेश के गवर्नर भी रहे हैं।
नेक्स्ट आते हैं, three farmers of which state have been honoured with Kisan Gaurav Samman belongs to which district of Bihar. Again important question आ गया कि तीन किसानों को सम्मान मिला, वो कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, क्योंकि किसान गौरव सम्मान और सतारह, सत्रह किसानों को, सेवनटीन फार्मर्स को श्री सम्मान से सम्मानित किया गया। और किसान गौरव सम्मान जो है वो बड़ा सम्मान है, श्री सम्मान उससे छोटा सम्मान है। तो इस तरह से जो है वो दिया गया है। तो आंसर क्या होगा? बेगूसराय। बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट के तीन किसान जिनको ये अवार्ड मिला है किसान गौरव सम्मान, उनके नाम आप देख सकते हो, किसान विपिन कुमार सिंह, किसान जोगेंद्र महंतो, किसान जैनेन्द्र कुमार। लेकिन नाम ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, डिस्ट्रिक्ट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमने क्वेश्चन में डिस्ट्रिक्ट पूछा। क्यों सम्मान मिला? क्योंकि इन्होंने मत्स्य, अ, अ, मत्स्य क्षेत्र में, लाइक मछली पालन में, पशुपालन में, कृषि उत्पादन में बहुत ज़्यादा, अ, जो है वो नाम कमाया और बहुत सी नई चीज़ों का यूज़ किया, जिसके माध्यम से इनको किसान गौरव, अ, जो है वो अवार्ड दिया गया। और इन्हीं, इन्हीं क्षेत्र में अगर आप बहुत अच्छा काम करते हो तो किसान गौरव और श्री सम्मान जो है वो आपको मिलता है। तो याद रखना है, बेहतरीन टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए इनको ये दिया। और बीस किसानों का चयन किया गया किसान पुरस्कार के लिए, जिसमें सत्रह किसानों को श्री किसान, अ, श्री सम्मान और, अ, जो गौरव किसान गौरव अवार्ड है वो तीन को मिलेगा। तो बीस किसान हो गए। तो याद रखना है बेगूसराय से। नेक्स्ट, रिसेंटली सतीश कुमार, जिनको शीला जी के नाम से जाना जाता है, ही belongs to which field, किस फील्ड से बिलोंग करते थे ये आपने मुझे बताना है। और आपको ऑप्शन से पता लग रहा है कि वो है तो स्पोर्ट्स से ही, लेकिन कौन सी स्पोर्ट्स से उनका ताल्लुकात रहा था और वो कौन थे? फुटबॉल से ताल्लुकात रखते थे। याद रखना है सतीश कुमार जी, जिनको शीला के नाम से जाना जाता था, वो फुटबॉल से ताल्लुकात रखते थे। कौन से, अ, जिला से बिलोंग करते थे? सिवान डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे। उन्होंने बिहार को रिप्रेजेंट भी किया था नेशनल कंपटीशन में नाइनटीन एटी थ्री में, जो फुटबॉल का नेशनल कंपटीशन हुआ था। तो याद रखना है, आ, इनका नाम याद रखना आपने कि क्या नाम था इनका, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है और इसी नाम से आपको क्वेश्चन आएगा, सतीश कुमार शीला जी के नाम से। Next, who led the three member team appointed by centre government to tackle the rise of corona virus in Bihar? तो पुराना क्वेश्चन है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक कमेटी बनाई गई थी, एक टीम बनाई गई थी तीन मेंबर्स की, जिसमें ये जानना था कि क्यों केसेस बढ़ रहे हैं और किस तरह से उनका सोल्यूशन जो है वो निकाला जा सकता है, किस तरह से सोल्यूशन निकाला जा सकता है। और आंसर इसका बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, और शायद आपने जब कोरोना का बुलेटिन आता था, शायद आपने इनको टीवी पे देखा होगा, यही जो है वो न्यूज़ बताते थे, क्योंकि ये सेक्रेटरी रह चुके हैं, आप कह सकते हो हेल्थ डिपार्टमेंट के, इसीलिए जो है वो यही बताते थे कि किस तरह से हमने केसेस को टैकल जो है वो करना है। तो फटाफट आंसर बता दें भाई क्या होगा, दो तीन सेकंड का आपको टाइम दे रहा हूं मैं, क्या आंसर होना चाहिए इसका। हाँ जी, फटाफट आंसर क्या होगा इसका? लव अग्रवाल जी। क्या होगा? लव अग्रवाल जी। आंसर बहुत ही सिंपल, लव अग्रवाल। तो याद रखना है तीन मेंबर कमेटी, उसको हेड लीड कौन कर रहा था? लव अग्रवाल जी।
नेक्स्ट आते हैं, recently Jagannath Prasad Yadav has passed away, वो किस स्पोर्ट से बिलोंग करते थे? फिर से आ गया, पहले सतीश कुमार जी का आया था, अब जगन्नाथ प्रसाद। लिख लें इसको, मैंने पहले बताया एक लिस्ट बना लें, इधर से आप लिख लें, एक ऊपर लिस्ट बना लें आ, मरने वाले या ओबिचरी लिख लें, तो इधर से उनका नाम लिख लें, इधर से लिख लें कि कौन सी फील्ड से वो ताल्लुकात रखते थे। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं क्योंकि बच्चों को ये पता नहीं होता कि कौन सी फील्ड से उनका संबंध जो है वो रह चुका है। तो इसलिए पता होना चाहिए हर बच्चे को कि जिसकी भी मृत्यु हुई है तो वो जो है वो किस ना फील्ड से संबंध रखते थे। तो यहाँ पे इनका जो नाम आएगा वो कौन सी स्पोर्ट से आएगा, कबड्डी से आएगा। जगन्नाथ प्रसाद यादव जी कौन सी स्पोर्ट से ताल्लुकात रखते थे, कबड्डी से। नेक्स्ट आते हैं, according to new survey how much is maternal mortality rate in Bihar. भाई सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या होता है, फिर ही आप बता पाएंगे कि उसमें बिहार का जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है क्या है, क्योंकि बिहार गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट की है इसके अंदर। मैटरनी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट क्या होता है कि जिसमें मदर्स की डेथ होती है, मदर्स की डेथ होती है या तो जब वो प्रेग्नेंट होती है, गर्भपात चल रहा होता है उस टाइम पीरियड पे, या फिर जब प्रेगनेंसी खत्म हो जाती है, गर्भपात खत्म हो जाता है उसके बयालीस दिन के अंदर अंदर, मतलब जैसे ही प्रेगनेंसी खत्म हुई, बच्चे को डिलीवर किया, उसके बयालीस दिन के अंदर अंदर अगर मगर मदर की डेथ हो जाती है तो उसको आप क्या कहते हो, मदर मोर्टेलिटी रेट। और एक लाख महिलाओं के पीछे इसको देखा जाता है, एक लाख महिलाओं के पीछे इसको देखा जाता है। तो इसीलिए अब अगर एक लाख के ऊपर देखा जाता है तो इससे पता लगना चाहिए कि कितना मदर मोर्टेलिटी रेट है, कितनी महिलाओं की डेथ हो रही है एक लाख के पीछे। और हेल्थ मिनिस्ट्री ने बिहार को कंग्रेचुलेट किया है क्योंकि बिहार ने सोलह पॉइंट जो है वो इम्प्रूव किया है, मतलब सोलह पॉइंट जो है वो आगे आगे हम, मतलब सोलह मृत्यु को कम किया है। उसके बहुत से कारण हो सकते हैं कि हेल्थ में अच्छा हो गया हम, और भी चीज़ों में अच्छा हो गया, तो बिहार का मृत्यु दर जो है वो कितना है ये बताना है, और मातृ मृत्यु दर बताना है। और आंसर है एक सौ उनचास। एक सौ उनचास मतलब एक लाख महिलाओं के पीछे एक सौ उनचास महिलाओं की डेथ होती है, या तो प्रेगनेंसी के दौरान या प्रेगनेंसी के बयालीस दिन के अंदर अंदर जो है वो डेथ हो जाती है। जब प्रेगनेंसी खत्म होगी उसके बयालीस दिन के अंदर अंदर डेथ हो जाती है। तो उसके बहुत से कारण हो सकते हैं, लेकिन इससे पहले रैंक कितना था, एक सौ पैंसठ था, मतलब एक सौ पैंसठ दर थी, लेकिन सोलह पॉइंट हमने क्या कर लिया, इंप्रूव कर लिया। आप यहाँ पे देख सकते हो सोलह पॉइंट हमने इंप्रूव किया। और एमएमआर क्या होता है ये याद रखना भाई, बयालीस दिन है यहाँ पे, बयालीस दिन याद रखना, और ये एक लाख के पीछे है, एक लाख के पीछे है, क्योंकि जो शिशु मातृ दर होती है वो हजार के पीछे होती है, ये एक लाख के पीछे देखी जाती है। नेक्स्ट आते हैं, under which age group people will be maximum during Bihar legislative assembly election. वो कहते हैं जो बिहार के अभी इलेक्शंस उस टाइम पीरियड पे हुए नहीं थे तो होने थे, तो आ, कौन सी आयु वर्ग के लोग जो हैं वो सबसे ज़्यादा होंगे। ये आ, बहुत ही देखना दिलचस्प होगा कि कौन सी आयु वर्ग के लोग जो है वो सबसे ज़्यादा होंगे। तो आंसर क्या था इसका, तीस से लेके उनतालीस साल के जो हैं वो सबसे ज़्यादा होंगे आयु वर्ग के लोग। और ये माना जा रहा है कि तीस से उनतालीस आयु वर्ग के लोग जो हैं वो एक पॉइंट नौ करोड़ होंगे, मतलब ऑलमोस्ट दो करोड़ लोग जो हैं वो उसमें। कुल मतदाताओं की संख्या जो है वो ऑलमोस्ट इतनी होगी, सात करोड़ अठारह लाख होगी, और पिछले साल के तुलना के करीब ये बारह लाख अधिक है। मतलब पिछली बार जो है वो सात करोड़ जो है आ, हमारे पास आ, आ, संख्या थी सात करोड़ छह लाख, तो अभी सात करोड़ अठारह लाख, मतलब बारह लाख जो है वो ज़्यादा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अस्सी साल से अधिक उम्र के वोटर और क्रोमी संक्रमण के मतदाताओं को पोस्टल बैलेट में वोटिंग से छूट रहेगी, वो तो रहती है, और तीस से उनतालीस वर्ग के आयु वर्ग के लोग ज़्यादा होंगे। तो गाइज ये थे हमारे पास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Current Affairs, और इस बार ज़्यादा थे Current Affairs, तो हमने कोई भी Current Affairs मिस नहीं किया, चाहे ज़्यादा बने चाहे कम बने। तो आपको Current Affairs याद होने चाहिए, बस एक बार रिवाइज कर लें, और कोई भी डाउट आता है तो इस ईमेल आईडी पे हमें भेज दें, हम 24 आवर्स के अंदर उसका सोल्यूशन आपको भेज देंगे। और गाइज अगर आपको कोई भी कोर्स के रिगार्डिंग किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है, इन नंबर्स पे संपर्क कर सकते हो, आपका उसी टाइम पीरियड पे जो है वो डाउट रिजॉल्व हो जाएगा। तो इससे पहले जितनी भी वीडियो आ चुकी हैं, जनवरी फरवरी से हमने स्टार्ट किए थे, जैन फेब आ चुका है, आ, मार्च अप्रैल जो है वो जा चुका है वीडियो यूट्यूब पर, और मई जून का भी जा चुका है, जुलाई अगस्त का भी जा चुका है। तो चार वीडियो जो हैं वो आ चुकी हैं, तो इनके Current Affairs जरूर देख लें बिहार के स्टूडेंट, क्योंकि जिस तरह से आपके अगले exam हैं, बारह तेरह exam जो है वो फरवरी 2020 तक होने हैं, 21 तक, तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा इसका। और बहुत ही जल्दी हम पूरे साल के भी जो है वो कवर करेंगे, लेकिन एक बार हम पूरे साल का भी एक वीडियो बनाएंगे, लेकिन एक बार पहले मंथली हो जाए फिर हम एक साल का भी वीडियो जरूर बनाएंगे। तो पहले आप इसको देखें, चारों को जरूर देखें, अगर ये नहीं देखे तो उनको देखें, अदरवाइज आप इसको डायरेक्टली जो है वो अप्रोच कर सकते हैं। Thank you guys very much, best of luck for the exams, और हम पूरे साल के Current Affairs को कंप्लीट करेंगे। Thank you.